Hi guys, welcome back to another video. आज से हम लोग इकोनॉमिक्स की शुरुआत करने जा रहे हैं। इकोनॉमिक्स बहुत आसान, बहुत इजी, बहुत सिंपल सब्जेक्ट है। बहुत सारे लोगों ने ज्ञान दे दे के इसको बहुत मुश्किल बना दिया। अपन ज्यादा ज्ञान नहीं देंगे, अपन बहुत सादा सिंपल सच्ची भाषा में आपको इकोनॉमिक्स कराएंगे और इतनी आसानी से कराएंगे कि आप लोगों के पल्ले पड़ भी जाएगी। ठीक है, तो चलो समय खराब नहीं करेंगे, बहुत सिंपल तरीके से इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन से शुरुआत करते हैं। देखो हमने यहाँ पर एक डेफिनेशन दे रखी है, व्हाट इज इकोनॉमिक्स। तो इट इज अ सोशल साइंस। पहली लाइन में क्या लगा हुआ है? सोशल साइंस। अब सोशल साइंस आप लोगों ने छठी से दसवीं तक पढ़ी हुई है, वही है बस, और कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक सोशल साइंस है। किसका सोशल साइंस है? It deals with the study of human behaviour. Human behaviour मतलब हमारे बिहेवियर के बारे में। तो इकोनॉमिक्स के अंदर हमारे बिहेवियर को पढ़ा जाता है। हमारे बिहेवियर को पढ़ने का मतलब क्या है? जैसे कोई चीज महंगी हो गई तो हम उसको नहीं खरीदेंगे, कोई चीज सस्ती हो गई तो हमने फटाफट खरीद लिया। पता चलने वाला है कि भैया कल सुबह से पेट्रोल के दाम बढ़ जाएंगे तो फटाक से चलेगा, रात को बारह बजे ही भरवा लिया पूरा का पूरा पेट्रोल। तो ये क्या है? हमारा बिहेवियर है। तो इकोनॉमिक्स के अंदर हम इस बिहेवियर को पढ़ते हैं। ठीक है, in the society, in the process of production, कैसे प्रोडक्शन होगा, कंजम्पशन कैसे कंज्यूम करेंगे, एक्सचेंज कैसे एक्सचेंज करेंगे, और किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूशन करना है, किसका, गुड्स का और सर्विसेज का। समझ में आ गया? तो इकोनॉमिक्स क्या है? हमारे बिहेवियर को पढ़ने की एक कला है जिसके अंदर यह बताया जाता है कि हम लोग प्रोडक्शन, कंजम्पशन, एक्सचेंज या डिस्ट्रीब्यूशन करते समय कैसे रिएक्ट करेंगे। अब एक जरूरी बात यहां पर लिखी है, विद द गिवन रिसोर्सेज। अब जो ये गिवन रिसोर्सेज है ना, ये इकोनॉमिक्स का मापदंड है। यानी कि अगर ये गिवन रिसोर्सेज, बस ये दो शब्द नहीं होते तो इकोनॉमिक्स नहीं होती। गिवन रिसोर्सेज का मतलब होता है लिमिटेड रिसोर्सेज, कि हमारी क्षमता लिमिटेड है। अगर मैं आपको बोलूं कि बाजार में जाओ खर्चा करो, तो आपकी जेब में जितने पैसे होंगे आप उतना ही खर्चा कर पाओगे, अनलिमिटेड तो नहीं कर पाओगे। हाँ, मुकेश अंबानी हो तो बात अलग है, बाकी अनलिमिटेड तो नहीं कर पाओगे। तो यहां पर आपके रिसोर्सेस कैसे हो गए? लिमिटेड हो गए। तो पूरी इकोनॉमिक्स इस लिमिटेड रिसोर्सेस के इर्द गिर्द घूमती। अब दो पुस्तकें हैं जिनके बारे में हमें डीप में पढ़ना है, एक है माइक्रो, एक है मैक्रो। अब देखो माइक्रो आपके ग्यारहवीं में है, मैक्रो आपके बारहवीं में है, पर ये दोनों एक दूसरे से काफी ज्यादा लिंक करती है। कैसे लिंक करती है देखेंगे अपन यहां पर। सबसे पहले पकड़ते हैं Microeconomics, जो आपकी पुस्तक है। तो ये जो माइक्रो इकोनॉमी, जो वर्ड है ना माइक्रो, ये एक ग्रीक वर्ड से आया है। अब ग्रीक भाषा से मेरी पर्सनल दुश्मनी है, क्योंकि सारे टेढ़े मेढ़े शब्द वहीं से आते हैं, पता नहीं कौन बनाता है भाई साहब ये, पर ग्रीक शब्द है ये। कौन सा शब्द? माइक्रोस, M I K R O S, जिसका मतलब होता है स्मॉल, छोटा।
अब भाई जिस किताब का मतलब ही छोटा है वो कैसे बड़ी होगी, वो कैसे मुश्किल होगी? तो ये बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। जबकि जो मैक्रो है ये मैक्रो से आया है, ये भी वही ग्रीक वाली दुनिया से पैदा होके आया है। इसका मतलब होता है लार्ज। अब ये स्मॉल है तो ये कैसा होगा, लार्ज होगा। इसके अंदर छोटी चीजें पढ़ेंगे तो इसके अंदर बड़ी चीजें पढ़ेंगे, बस इतना ही है, ज्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर। इसके अंदर हमें क्या पढ़ना पड़ता है, determination of price output of individual in the market. Individual मतलब हम, हम प्राइस को लेकर, आउटपुट को लेके कैसे रिएक्ट कर रहे हैं। कोई चीज महँगी हो रही है तो नहीं खरीदेंगे, सस्ती हो रही है तो जल्दी खरीद लेंगे। तो ये क्या है, ये हमारा बिहेवियर है। तो जब भी इंडिविजुअल के बिहेवियर के बारे में बात की जाती है वो Microeconomics के अंदर आता है। अब अगर मैक्रो की बात करें तो यहाँ पर इंडिविजुअल नहीं है, deals with output, employment, income determination of an economy as a whole. मतलब यहाँ पर पूरी economy की बात की गई है, Indian economy, US economy, Japan economy, China, नहीं वो रहने देते, वहाँ से कोरोना आया, पर ये सारी की सारी economy के बारे में यहाँ पर पढ़ा जाता है, ठीक है। तो अगर मैं मेरी बात कर रहा हूँ तो माइक्रो है, अगर मैं पूरे भारत की बात कर रहा हूँ तो मैक्रो है। दोनों में फर्क बस इतना है, सेम चीज इसमें भी पढ़नी है, सेम चीज इसमें भी पढ़नी है। माइक्रो के अंदर हमारी बात है, मैक्रो के अंदर उसी चीज को हम पूरे भारत के बारे में बता देते हैं। तीसरी चीज, माइक्रो के अंदर आपको क्या, क्या पढ़ना है, डिमांड, सप्लाई, प्राइस, हम कितनी डिमांड कर रहे हैं, सामने वाला कितनी प्रोड्यूसर सप्लाई दे रहा है, प्राइस क्या है बाजार में किसी भी एक चीज का, मान लो इस पेन का, तो ये क्या है, माइक्रो है। ये अपने को पढ़ना है, theory of demand, theory of supply. जब बारहवीं में आओगे मैक्रो में तो सेम चीज है, इनके आगे एक शब्द जुड़ गया है, देखो एग्रीगेट डिमांड। एग्रीगेट मतलब पूरी भारत की डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई पूरे भारत में सारे प्रोड्यूसर मिलके कितनी सप्लाई दे रहे हैं। जनरल प्राइस लेवल, यहाँ पर प्राइस था मतलब दाम, यहाँ पर जनरल प्राइस लेवल था महँगाई, ठीक है। तो जब भी अपने इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं तो माइक्रो, पूरे भारत की बात करेंगे, सबकी पूरे एज अ होल बात करेंगे तो मैक्रो। समझ में आ गया? बस इतना सा है, इसके अंदर ज्यादा कुछ नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सबसे बड़े झंझट की, central problem of the economy. अब देखो क्या यहाँ पर INDIAN ECONOMY लिखा है? नहीं लिखा ना। तो central problem of the economy किसी एक economy की प्रॉब्लम नहीं है, ये दुनिया में सभी economy की प्रॉब्लम है। अगर डेवलपमेंट करना है तो ये इन झंझटों से तो पार पाना पड़ेगा, नहीं डेवलपमेंट नहीं करना है, फोकटिया ही बैठना है तो बात अलग है, पर अगर डेवलपमेंट करना है तो आपको इन सारी प्रॉब्लमों से जूझना पड़ेगा।
अब कौन सी प्रॉब्लम होती है उनको पढ़ने से पहले पढ़ो कि प्रॉब्लम होती क्यों है, वजह क्या है इन प्रॉब्लम की। तो तीन वजह हैं, एक एक करके तीनों देखेंगे। पहली वजह है अनलिमिटेड वांट्स। हमारी इच्छाएं जो है ना वो अनलिमिटेड है। मान लो पिताजी ने बोला जा बेटा तेरे बहुत बढ़िया नंबर आए, फोन ले हमारी तरफ से, तो पहले हम फोन लेंगे, फिर फोन का कवर लेंगे, फिर उसका स्क्रीन गार्ड लेंगे, फिर उसमें रिचार्ज कराएंगे, फिर रिचार्ज कराने के बाद नेट का रिचार्ज तो एक आजकल तो एक ही हो जाता है, फोन का रिचार्ज, नेट का रिचार्ज, फिर उसमें एड ऑन कराएंगे। अब ये सब हो गया है तो गर्लफ्रेंड भी तो पटा ही लेंगे ना। तो हमारी जो इच्छाएं हैं ना और उसके बाद आगे बढ़ती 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 जाती है। तो हमारी जो इच्छाएं हैं ना वो कभी खत्म नहीं होती। अगर हमारी इच्छाएं खत्म हो जाएंगी तो इकोनॉमी बहुत सीधी हो जाएगी, पर हमारी इच्छाएं कभी खत्म ही नहीं होती है। मन तो बच्चा है, दिल तो बच्चा है जी, थोड़ा कच्चा है जी। तो इच्छाएं हमारी बहुत सारी हैं। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हमारी वांट्स क्या है, अनलिमिटेड। इसको इको की भाषा में बोला जाता है अनलिमिटेड एंड। एंड्स मतलब वांट्स। तो अगर कल को तुमसे कोई टीचर बोल जाए ना कि सर अनलिमिटेड एंड समझाओ, तो वो कुछ नहीं पूछ रहा, वो पूछ रहा है कि अनलिमिटेड इच्छाएं समझाओ। ठीक है, तो हमारी इच्छाएं बहुत सारी हैं। अच्छा, इच्छाएं बहुत सारी हैं, ये भी प्रॉब्लम नहीं होती अगर हमारे पास अनलिमिटेड पैसा होता तो। सही बात है कि नहीं? अगर अनलिमिटेड पैसा है तो कोई सी भी इच्छा कर ले, पिताजी का को रोकेगा, बोला जा मुन्ना जा। तो हमारी जितनी भी इच्छाएं हैं उनको पूरा करने के लिए पिताजी की जेब में तीस हजार रुपए। अब दिक्कत यह है कि हमारी इच्छाएं बहुत सारी हैं और इच्छाओं को पूरा करने के लिए हमारे पास रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड हैं। इसको इको की भाषा में बोला जाता है स्केयर रिसोर्सेज। स्केयर मतलब लिमिटेशन ऑफ रिसोर्सेज या फिर लिमिटेड रिसोर्सेज। देखो इच्छाएं कितनी सारी हो गई, पूरा करने के लिए क्या है, थोड़ा सा पैसा है, तो क्या करना पड़ेगा, हम अपनी सारी इच्छाओं को पूरा नहीं कर सकते, तो हमें यह देखना पड़ेगा कि इस पैसे में से मैं कौन सी इच्छा पहले पूरी करूं और कौन सी इच्छा बाद में पूरी करूं। यानी कि फोन की पार्टी दोस्तों को बाद में दे दूंगा, पहले गर्लफ्रेंड को दे देते हैं। ठीक है ना। तो ये क्या हुआ, हमारे लिमिटेड रिसोर्सेज में से हमने चयन कर लिया, चूज कर लिया कि इसको मैं बाद में कर सकता हूं और इसको मैं अभी कर सकता हूं। We should get best out of what we have. जो हमारे पास है उसमें जो सबसे बेहतर हो सकता है वो हम ले लेंगे। ठीक है, अब भैया हमारे पास अनलिमिटेड वन है, लिमिटेड रिसोर्सेज है। अब जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना इन दोनों के साथ, वो है अल्टरनेटिव यूज। अल्टरनेटिव यूज का मतलब पिताजी के पास जो तीस हजार रुपए हैं उनसे सिर्फ फोन थोड़ी ना लेना है, उनसे घर भी चलेगा, फ्यूचर की सेविंग भी होगी, आपकी स्कूल की फीस भी जाएगी, ट्यूशन की फीस भी जाएगी, फोन भी होगा, रिचार्ज भी होगा, कहीं घूमना है वो भी होगा, पेट्रोल भी होगा। ये सारे के सारे यूज उसी रिसोर्स से हो सकते हैं। सोचो अगर तीस हजार रुपए आते और पिताजी बोलते कि इसका कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ फोन लेना है, तो क्या कोई प्रॉब्लम होती? नहीं होती। प्रॉब्लम तभी होती है जब आपके जो रिसोर्स है उसके बहुत सारे यूज है, मतलब चाहे तो इसमें लगा दो, चाहे उसमें लगा दो, चाहे फोन ले लो, चाहे घर चला लो, चाहे सेविंग में कर लो, कहीं भी कर सकते ना, पैसा तो पैसा है। तो ये तीन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। कौन कौन सी पहले बोलेंगे मेरे साथ? अनलिमिटेड वांट, कि हमारी इच्छाएँ अनलिमिटेड हैं, उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हमारे पिताजी की जेब में रोकड़ा लिमिटेड है, और उसके बाद भी उस रोकड़े से बहुत सारे काम हो सकते हैं, इसलिए हमारे पास अल्टरनेटिव यूज की दिक्कत है। तो इन तीन प्रॉब्लमों की वजह से जनरेट होती है, इन तीन रीजनों की वजह से जनरेट होती है अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी की प्रॉब्लम। तीन प्रॉब्लम आपको पढ़नी है तो बहुत सारी, पर आपके कोर्स में तीन है तो कोर्स के अलावा फोकट का पढ़ने की जरूरत को नहीं। तो तीन प्रॉब्लम हमको पढ़नी है, what to produce, how to produce and for whom to produce. बहुत आसान है, बिल्कुल इजी है। एक एक करके देखें। देखो पहले हिंदी में समझते हैं। व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या बनाए। अब एक बात सोचो कि अगर तुम्हें सिर्फ ये वाला पेन बनाना होता तो प्रॉब्लम होती क्या? नहीं होती। प्रॉब्लम कब होती है? जब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। हमारे पास बेसिकली दो प्रकार के ऑप्शन होते हैं, या तो आप कंज्यूमर गुड बनाओ, जैसे घड़ी, टी शर्ट, पेंट, मोबाइल, ये क्या हो गया कंज्यूमर गुड जिनको हम कंज्यूम करेंगे, या फिर प्रोड्यूसर गुड बनाओ, मशीन बनाओ, टूल्स बनाओ। अब एक चीज समझना, इसको पहले अपनी भाषा में करते हैं, चलो इतना कंफ्यूज नहीं करेंगे, अपनी भाषा में पकड़ेंगे। तो मान लो ये है मेरे पास एक बॉल पेन और ये है, नहीं इसको जेल पेन मान लेते हैं, ठीक है, अज्यूम कर लो कि ये जेल पेन है। तो मेरे पास एक बॉल पेन है, एक जेल पेन है। अगर मैं बॉल पेन बना रहा हूं और सिर्फ बॉल पेन ही बॉल पेन बना रहा हूं, तो क्या होगा, जिन लोगों को बॉल पेन से काम करने की आदत है वो बाजार में जाएँगे, बॉल पेन लेंगे, काम करेंगे, काम खत्म। पर जो लोग जेल पेन से काम करते हैं उनको तो जेल पेन नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं तो बॉल पेन बना रहा हूं। तो वो बाजार में जाके क्या करेंगे, दुकानदार को बोलेंगे भैया हमको बॉल पेन ला, ओ, जेल पेन लाके दो, यानी कि वो जेल पेन की डिमांड करेंगे, मांगेंगे। सिमिलरली अगर मैं सिर्फ जेल पेन बना रहा हूं तो प्रॉब्लम क्या आ रही है कि लोग बॉल पेन की डिमांड कर रहे हैं, क्योंकि जेल पेन अगर बन रहा है तो उसकी डिमांड तो पूरी हो ही रही है, वो तो मिल ही रहा है बाजार में। डिमांड किसकी होगी? जो नहीं मिल रहा है। तो हमारी प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि हमारे पास दो अलग-अलग ऑप्शन हैं, ठीक है। तो अगर मैं कंज्यूमर गुड बनाता हूं, अगर इसका प्रोडक्शन मैं ज्यादा कर देता हूं तो क्या होगा, इसकी डिमांड बढ़ जाएगी, क्योंकि वो अनफुलफिल्ड डिमांड है, क्योंकि वो बन ही नहीं रहा तो उसकी डिमांड पूरी नहीं हो रही, तो हमें दिखेगी वो, ठीक है। और अगर मैं प्रोड्यूसर गुड ज्यादा बनाता हूं तो लोग कंज्यूमर गुड की डिमांड करेंगे। तो हमें दोनों का बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। सर दोनों बना दो, अरे दोनों बना तो लूं, पर ये देखना मेरे पास क्या है? लिमिटेड रिसोर्सेज है। अनलिमिटेड रिसोर्स होते तो कोई दिक्कत नहीं, बनाते जाओ। तो क्योंकि मेरे पास लिमिटेड रिसोर्सेज है तो मुझे देखना पड़ेगा कि मैं कंज्यूमर बनाऊं या प्रोड्यूसर बनाऊं या मिक्स बनाऊं। समझ में आ गई पहली प्रॉब्लम? बस इतनी ही, खींचो मत इसको, ठीक है। दूसरी प्रॉब्लम, अब अपन ने सोच लिया क्या बनाना है, डिसाइड कर लिया। अगला आता है हाउ टू प्रोड्यूस। इसके अंदर दो टेक्निक आती है, एक आती है एलआईटी, एक आती है सीआईटी। ये कौन सी खेत की मूली है समझो। एलआईटी लेबर इंटेंसिव टेक्निक, सादा भाषा में आदमियों से काम कराना। क्या बोला? आदमियों से काम कराना। दूसरी है सीआईटी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक, सादा भाषा में मशीनों से काम कराना। अब अगर आदमी काम करेंगे तो सुबह दस बजे आएँगे, शाम को पांच बजे घर जाएँगे। काम भी थोड़ा आलस में करेंगे, बीच में दो घंटे का लंच भी चाहिए, थोड़ी सी अंगड़ाई भी लेनी है, तो क्या होगा? काम बहुत धीरे होगा। तो अगर मैं एलआईटी को यूज करता हूं तो काम बहुत धीरे होगा, पर अगर मैंने सीआईटी कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यानी मशीनों से काम करवाया तो कितने आदमी चाहिए? एक आदमी चाहिए, ठक मशीन चालू, ठक मशीन बंद। तो क्या होगा, यहां पर काम तो ज्यादा हो जाएगा क्योंकि मशीन कर रही है, उसको टाइम की भी दिक्कत नहीं, चौबीस घंटे लगती रहेगी वो। पर इससे कितने लोगों को रोजगार मिला? एक आदमी को, ठक चालू ठक बंद। तो बाकी पूरी जनता क्या हो गई? बेरोजगार, अनएम्प्लॉयड। इससे क्या बढ़ गया? पोवर्टी, गरीबी बढ़ गई। भारत देश अमीर हो रहा है, अमीर होना है अपने को, गरीब थोड़ा ना होना है। तो इसलिए अगर मैं इसको यूज करता हूं तो यहां पर काम धीरे होगा पर रोजगार मिलेगा। इसको यूज करता हूं तो काम जल्दी होगा पर बेरोजगारी बढ़ेगी। तो हमें दोनों को बैलेंस करके चलना पड़ेगा, तभी चल पाएंगे। समझ गए? तीसरे पे आ जाए। तीसरा है फॉर हुम टू प्रोड्यूस। अब पहले इसको समझो, लोग इसको सोचते हैं sir for whom to produce मतलब किसके लिए बना है, ऐसा नहीं है। फॉर हुम टू प्रोड्यूस का मतलब क्या है? व्हाट टू प्रोड्यूस में अपन ने देखा क्या बनाए, डिसाइड कर लिया। हाउ टू प्रोड्यूस कैसे बनाए, डिसाइड कर लिया। फॉर हुम टू प्रोड्यूस, अब जो बन गया है उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, वो लोगों तक कैसे पहुंचाए। भाई घर घर जाके फ्री में बांट के आए, राशन के भाव में बांट के आए, पैसा लेके बांट के आए, मेहनत के बदले बांट के आए, कैसे बांटे? तो दो तरीके की यहां पर टेक्निक है, एक है पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन, एक है फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन। बहुत आसान है। पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या है कि हम लोगों को बांटते हैं on the basis of their ownership. जिसके पास ज्यादा प्रॉपर्टी है वो ज्यादा मालिकाना हक रखता है, उसको ज्यादा हिस्सा मिल जाएगा। जिसके पास प्रॉपर्टी नहीं है, जिसके पास ओनरशिप नहीं है, वो बेचारा फकीर चंद, उसको कुछ नहीं, भूखा मरेगा। तो ऐसा कर देंगे तो गरीब मर जाएंगे। तो दूसरी टेक्निक आती है फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन। इसका मतलब काम करो, पैसा लो और पैसे के बदले सामान ले लेना अपने हिसाब से, ठीक है। अब देखो इसके अंदर क्या होता है फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन, अगर मान लो फॉर एग्जांपल कि कोई लेबर है आपके यहाँ काम कर रही है, तो आप उसको बदले में क्या दोगे? वेजेस दे दोगे, जिसके बदले वो सामान खरीद लेगा, ठीक है। उसने काम किया, बदले में आपने सामान दे दिया। दूसरा, अगर आप किसी के यहाँ काम कर रहे हो, मत फॉर एग्जाम्पल किसी की जमीन पर काम कर रहे हो, ठीक है, तो आप उसको क्या दे रहे हो? रेंट दे रहे हो, ठीक है। किसी की लैंड पे काम कर रहे हो तो बदले में रेंट दे रहे हो। किसी ने आपके धंधे में पैसा लगाया, कैपिटल लगाया, तो आप उसको इंटरेस्ट दे रहे हो। और अगर कोई एक बिजनेसमैन है तो वो काम कर रहा है तो उसको प्रॉफिट मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, ऐसे पर्सनल डिस्ट्रीब्यूशन में भी बांट देंगे, ठीक है, और फंक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन में भी बांट देंगे, दोनों का बैलेंस बना के रखेंगे, क्योंकि जो काम नहीं कर पाएंगे उनको भी तो सामान देना पड़ेगा ना यार, और जो काम करेंगे उनको भी देना पड़ेगा। तो यहां पर हमें इन दोनों का बैलेंस बना के चलना पड़ेगा। समझ में आ गया? आसान है, इजी है। तो इसी तरीके से हम इकोनॉमिक्स को पढ़ रहे होंगे आने वाली क्लासों के अंदर, ठीक है जी। चलो आज की वीडियो को यहीं देते हैं पूर्ण विराम। जाते जाते बालको आपको एक चीज दिखा देते हैं। ये, ये क्या है? ये बालकों मेरी पुस्तक है। अभी आपको ऐसा कवर दिख रहा होगा क्योंकि पुराना channel economics on your tips के नाम से है, तो उस चैनल के नाम पे भी ये बुक है। ये आपको अमेज़न पे और हमारे Mobile Application पे मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है, कोई दिक्कत आती है, तो आप इस नंबर पे Whatsapp कर देना, ठीक है, मैं आपको एक डेमो के रूप में पहला चैप्टर फ्री में दे दूंगा, ठीक है जी। ये मेरे नोट्स हैं, मेरी भाषा में है, कोई बड़ी बड़ी भाषा नहीं है, बिल्कुल बहुत सिंपल सी भाषा में हमने इसको बनाए हैं और पिछले पांच सालों से बच्चे ले रहे हैं। साइज आप देख लो, इतनी पतली बुक में पूरी Microeconomics निपटा रखी है, ठीक है। इधर अमेज़न पे मिल जाएगा, ठीक है। और इसका कवर अभी ऐसा है, हो सकता है भविष्य में चेंज हो जाए, ठीक है ना, तो ऐसे परेशान मत होना सर वो वाली हरी वाली तो हो सकता है मैं इसके कवर को चेंज कर दूं, चैनल चला गया पुराना तो हम कवर को भी मॉडिफाई कर देंगे, ठीक है ना। तो अभी चाहिए हो तो अमेज़न पे मिल जाएगी, वहां आउट ऑफ स्टॉक हो जाए तो हमारा Mobile Application है COMMERCE KING GAURAV JAIN के नाम से, वहां पे पीडीएफ मिल जाएगा या बुक ले लेना, या फिर आप इस नंबर पे Whatsapp कर दो, मैं वहां पर आपको रिस्पॉन्ड कर दूंगा, ठीक है जी। चलो तो भाई आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना और मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। ऐसे ही इको को थोड़ा बचपन वाली तरीके से, मतलब बहुत आसान तरीके से पढ़ लेंगे। और टिल then बालको keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।